हेलो बच्चों, कैसे हो? आज मैं आपको बताऊंगा पूरा microsoft word, जिसमें हमारे पे होम के ऑप्शन, इंसर्ट के ऑप्शन, डिज़ाइन, लेआउट सारे ऑप्शंस आएंगे। कैसे करेंगे मैं आपको शुरू से बताता हूँ। पहले मैं इसको बंद कर देता हूँ। इसको मैंने ऑन कैसे किया, मैंने किया विंडो are और यहाँ लिखा विन वर्ड। बिल्कुल स्टार्टिंग से बता रहा हूँ मैं आपको। विन वर्ड लिखा, एंटर मारा, मेरा ये microsoft word ऑन हो गया। अब फिर मैं क्या, ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट में गया, इसको मैंने यहाँ से क्लोज कर दिया और मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स में गया। अब ब्लैंक डॉक्यूमेंट में गया, पहले हम ये जानते हैं कि microsoft word यूज़ कहाँ करते हैं। बेसिकली आप सबको पता होगा कि microsoft word हर जगह यूज़, यूज़ होता है, ऑफिस में, हर जगह ऑफिस में microsoft word यूज़ होता ही होता है। अब microsoft word में क्या करते हैं हम, लेटर्स बनाते हैं, टाइम टेबल बनाते हैं, कुछ भी लेटर टाइप करना। अब एक लेटर मुझे कई लोगों को सेंड करना है, ठीक है, टाइम टेबल बनाना है, कोई रिपोर्ट बनानी है, तो मैं जितने भी लेटर्स लिखूंगा सब किस में लिखूंगा, microsoft word में लिखूंगा। अब इसमें हम ये भी सीखेंगे एक लेटर को हम मल्टीपल लोगों को कैसे भेजते हैं मेल मर्ज के थ्रू। आप देख सकते हो मेरा microsoft word ऑन हो गया। अब ये मेरे पे मेन्यू, ये मेरे पे ऑप्शन है मेन्यू बार, होम का, इंसर्ट का, डिज़ाइन का, लेआउट का, रेफरेंसेस का। अब इसके अंदर मेरे पे ये रिबन्स हैं, आप देख रहे हो होम मेन्यू के अंदर ये मेरे अलग-अलग रिबन्स बने हुए हैं। और ये मेरा नीचे लास्ट में क्या है, स्टेटस बार है, ये नीचे स्टेटस बार है। आप देख सकते हो स्टेटस बार में ये मेरे पास जूम है, मिनिमम जूम मेरी 10 होती है, देखो मिनिमम 10 होगी, और मैक्सिमम मेरी होती है 500, ठीक है। और मैंने इसको यहाँ पे हम, हम जो काम करते हैं वो 100% पे काम करते हैं। इसकी शॉर्टकट की भी होती है ऑल्ट we set. अब यहाँ से आप जितना आप करना चाहते हो 100%, 75% जो अपने हिसाब से सेट करना चाहते हो वो भी आप सेट कर सकते हो। फिलहाल मैं अभी 100% कर रहा हूँ। अब ऊपर जो मेरे ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है, ये हमारे मेन्यू बार हो गए, ये हमारे रिबन्स हो गए। अब मैं इसको मिनिमाइज़ करना है, मैं शॉर्टकट से भी करता हूँ, नहीं तो ऊपर कोने पर साइड में यहाँ ऑप्शन भी आते हैं, मैं शॉर्टकट से भी करता हूँ। ऑल्ट स्पेस आर कर दूंगा तो मेरा मिनिमाइज हो जाएगा। अगर मैं ऑल्ट स्पेस एक्स कर दूंगा तो मेरा ये मैक्सिमाइज हो जाएगा। क्लोज के लिए होती है ऑल्ट स्पेस सी, इससे मेरी विंडो क्लोज हो जाएगी। और ऑल्ट एफ फोर से भी हो जाती है मेरी। देखो मेरी विंडो क्लोज होगी, मैंने, मैंने ऑल्ट एफ फोर किया, फिर मैंने स्टार्ट किया दोबारा विंडो are, win word लिखा, विदाउट स्पेस लिखना विन, विन वर्ड आपने, एंटर मारा, मेरा microsoft word ऑन हो गया। यहाँ मैं गया ब्लैंक डॉक्यूमेंट में। इस कोर्स में मैं आपको पूरे ऑप्शन बताऊंगा, होम के सारे ऑप्शन बताऊंगा, इंसर्ट के, डिज़ाइन, डिज़ाइन के, लेआउट के सारे ऑप्शन पे काम सिखाऊंगा, और फाइल के कुछ ऑप्शंस हैं ये भी मैं आपको सारा बताऊंगा। मतलब इस, मैं इस पूरे MS Word के कोर्स में हर एक चीज़ बताऊंगा आपको, बेसिक से लेकर एडवांस तक। आप देख सकते हो इसमें एक मैंने लिखा पैराग्राफ, प्रैक्टिस के लिखा मैंने equals to R A N D, आर एन डी लिखा, ब्रैकेट को ऑन किया, ऑफ किया, एंटर मारा, ये मेरा रैंडम फंक्शन आ गया। ठीक है, अब ये क्या होता है, अगर मैं इसमें लिख दूं फाइव, फाइव लिख दिया तो मेरे फाइव पैराग्राफ आएंगे। आप देख सकते हो मेरे फाइव पैराग्राफ आ गए। अगर मैं इसमें लिख दूं, मैं लिखा टेन कॉमा वन, तो उसका क्या मतलब हुआ, मेरे टेन पैराग्राफ हो गए एक सेंटेंस के। आप देख सकते हो मेरे टेन पैराग्राफ आए एक सेंटेंस के। मतलब मैं अपने हिसाब से जितने पैराग्राफ लिखना चाहता हूँ, जैसे लिखना चाहता हूँ पांच पैराग्राफ आए दो सेंटेंस के, तो पांच पैराग्राफ आएंगे दो दो सेंटेंस के आएंगे। देख सकते हो मेरे पांच पैराग्राफ आ गए और सब में टू टू सेंटेंस है। ठीक है, ठीक है, अब हम, हम देखेंगे होम के ऑप्शन। सबसे पहले हम आज देख रहे हैं होम के मेन्यू बार के सारे रिबन्स के ऑप्शन देख रहे हैं। सबसे पहले मैंने क्या किया, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट किया, यहाँ से आप साइज़ को बढ़ा सकते हो और यहाँ से साइज़ को कम कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से साइज़ को बढ़ा सकते हो और यहाँ से साइज़ को कम कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से भी आप साइज़ को बढ़ा सकते हो और साइज़ को कम कर सकते हो। और इसकी एक शॉर्टकट की भी होती है, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन। देखो जितना साइज़ लेना चाहो उतना ले सकता हूँ मैं साइज़। और इसका मैक्सिमाइज साइज़ होता है जो हमारे पास यहाँ लिखा आ रहा है वन सिक्स थ्री एट, ये मैक्सिमाइज साइज़ होता है वन सिक्स थ्री एट। और कंट्रोल शिफ्ट लेस देन करूँगा तो मेरा ये क्या होगा, साइज़ कम हो रहा है मेरा, ये देखिए मेरा सारा फॉन्ट का साइज़ कम हो रहा है। और मिनिमम साइज़ होता है मेरा वन, मिनिमम होता है मेरा वन। ठीक है, अब इसको मैं यहाँ से नॉर्मल कर देता हूँ, टेन कर देता हूँ। ठीक है, अपने हिसाब से आप यहाँ से भी बढ़ा सकते हो आप। ठीक है, अब मैंने क्या किया, इस पैराग्राफ को सिलेक्ट किया। मैं देखो माउस से भी कर सकता हूँ इस पैराग्राफ को सिलेक्ट और शॉर्टकट से भी कर सकता हूँ। शॉर्टकट से कैसे कर सकता हूँ, मैं शिफ्ट प्रेस करके, अब देखो मेरा कर्सर कहाँ पे है, मेरा कर्सर ये रहा। अगर शिफ्ट दबा के मैं राइट एरो करता हूँ तो मेरा सिलेक्शन हो रहा है। अगर मुझे पूरी लाइनें करनी है तो मैंने डाउन एरो प्रेस किया तो नीचे भी मेरा पैराग्राफ सिलेक्ट हो रहा है। ठीक है, अब और मैं शॉर्टकट से भी करता हूँ। अगर मैं, अगर मैं सिंगल क्लिक करता हूँ, मतलब अगर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो मेरा एक वर्ड सेलेक्ट होता है। अगर मैं किसी पैराग्राफ पे आके ट्रिपल क्लिक करता हूँ तो पूरा मेरा पैराग्राफ सेलेक्ट होता है। अगर मैं ऑल्ट दबा के पैराग्राफ को सिलेक्ट कर सकता हूँ, मतलब मैंने माउस का ड्रैग किया कर्सर और मैंने ऑल्ट दबाया और अपने सिलेक्शन को कहीं से भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है, और सिलेक्शन को मैं कंट्रोल दबा के भी कर सकता हूँ। अगर मैं कंट्रोल दबा के क्लिक करता हूँ तो पूरा मेरा एक सेंटेंस सेलेक्ट होता है। ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने ये एरिया सेलेक्ट किया, कुछ भी एरिया जो भी आपको सिलेक्ट करना है, मुझे यहाँ से बोल्ड करना है। पहले हम थोड़े से ऑप्शन ये देखते हैं। मैंने इसको बोल्ड कर दिया। शॉर्टकट भी है इसकी, मैंने अपनी शॉर्टकट की में बता रखा है, कंट्रोल बी से मेरा बोल्ड होता है और मैं यहाँ से भी करता हूँ। आई इटैलिक, तो थोड़ा आपका रिकर्सिव हो जाएगा फॉन्ट आपका, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल आई।
उसके बाद तो मेरा कंट्रोल यू यू से होता है मेरा अंडरलाइन। अब अंडरलाइन देखो, आप अलग टाइप के अंडरलाइन भी ले सकते हो। आपको जो अंडरलाइन लेनी है आप यहाँ से ले सकते हो। देखो आपकी अंडरलाइन आ गई। हम अंडरलाइन को कलर भी कर सकते हैं। मैं कहाँ गया, मोर अंडरलाइन में गया, सॉरी अंडरलाइन कलर में गया। आपको जो अंडरलाइन का कलर लेना है आप वो कलर ले सकते हो। अगर इसमें कोई कलर नहीं मिलता तो आप मोर कलर में भी जाके कलर ले सकते हो। अब गया मोर अंडरलाइन में, मैं गया मोर अंडरलाइन में आपके अंडरलाइन के स्टाइल और भी आपके अंडरलाइन के स्टाइल आ जाएंगे। आप देख सकते हो अंडरलाइन के अलग अलग मेरे पे स्टाइल आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, मेरा अंडरलाइन का कलर यहाँ से भी अंडरलाइन का कलर आ जाएगा, ठीक है। और मैं इसको यहाँ से ओके कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, अगेन मैं गया अंडरलाइन में, मैंने अंडरलाइन अप्लाई कर दी। फिर मैं यहाँ गया मोर अंडरलाइन में, मोर अंडरलाइन में गया, यहाँ पे मेरे कुछ ऑप्शन है। अब मैं आपको बताऊंगा, ये मेरे पे स्ट्रिक थ्रो का ऑप्शन है। मैंने क्या किया, जैसे मैंने सपोज किया, मैंने पहले कंट्रोल जेड करता हूँ। अब मैंने क्या किया, ये लाइन को मैंने ये बताना ये मेरा गलत दिखा हुआ है, ठीक है। मैं वहाँ से भी कर सकता था और मैं मतलब यहाँ से भी करता हूँ। देखो स्ट्रिक थ्रू, स्ट्रिक थ्रू क्या होता है, जैसे मैंने बता दिया मेरे ये चीज़ गलत है तो मैंने स्ट्रिक थ्रू के इसको बता दिया। ये मेरा ऑप्शन यहाँ से भी आता है, जैसे मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया, इसको करना है, इस लाइन को मैंने स्ट्रिक थ्रू करना है। स्ट्रिक थ्रू में क्या करना है, यहाँ पे गए और मोर अंडरलाइन पे गया। अगर आपको सिंगल स्ट्रिक स्ट्रिक थ्रू चाहिए तो मैंने इस पर क्लिक कर दूंगा। देखिए यहाँ से साइड में कर लेते हैं इसको, यहाँ से स्ट्रिक थ्रू कर दिया तो यहाँ से मेरा ऐसे आएगा। अगर डबल में करूँगा तो डबल में आएगा, देखो डबल में आ गया स्ट्रिक थ्रू, ठीक है। कहाँ से गया था मैं, इसकी शॉर्टकट की भी होती है, मतलब ये मैं जैसे मैं करता हूँ सिलेक्ट किया, कंट्रोल डी से भी आया था, कंट्रोल डी से आ गया तो मैं स्ट्रिक थ्रू करूँगा या डबल स्ट्रिक थ्रू करूँगा, मेरा वर्ड वैसे ही आ जाएगा। देखिए वैसे ही आ गया। उसके बाद मैं क्या करूँगा, कंट्रोल जेड कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, मतलब आप यहाँ से भी क्लिपबोर्ड को ऑन कर सकते हो और कंट्रोल डी, मतलब यहाँ से भी क्लिक करके कर सकते हो और शॉर्टकट की होती है इसकी कंट्रोल डी। उसके बाद क्या होता है, जैसे मैंने इस पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, मैंने यहाँ से इसको कलर कर दिया। देखो जो सा कलर चाहिए आपको वो कलर आप ले सकते हो, ठीक है। जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ, ऊपर कुछ लिख देता हूँ यहाँ पे हेडिंग में, यहाँ लिख दिया मैंने स्टोरी, कैप्स में लिख देते हैं इसको, यहाँ लिख दिया मैंने स्टोरी, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इसको सिलेक्ट किया और मैंने इसका थोड़ा साइज बढ़ा दिया और मैंने इसका कलर चेंज कर दिया। आप जो मर्जी कलर ले सकते हो, उसका साइज और बढ़ा देते हैं थोड़ा सा। और मैं गया अगेन गया इसमें और मोर कलर पे भी जाता हूँ, ग्रेडियंट कलर पे भी जाता हूँ। देखो ये कलर का मिक्सचर आएगा, जैसे मैं इस पर कलर करता हूँ कलर का मिक्सचर आया।
और ग्रेडियंट पे जाके मैं मोर ग्रेडियंट पे भी जा सकता हूँ। उसके बाद यहाँ मेरे कुछ ऑप्शन आए थे, जैसे मेरा नो फिल, सॉलिड कलर, या मेरा मैंने ग्रेडियंट फिल कर दिया। मैंने इसमें क्या चाहिए मेरे को, जिस टाइप का कलर चाहिए उस टाइप का कलर बन के आ जाएगा। रेडियल में चाहिए, लीनियर में चाहिए, लीनियर में ले लिया जैसे मैंने। अब यहाँ मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ मैंने कलर चेंज कर दिया तो वैसा कलर बन के आ जाएगा। देखो रेड ले लेता हूँ एक कलर और एक ले लेता हूँ वाइट, थोड़ा सा इधर करके इसको यहाँ वाइट ले लेता हूँ मैं। देखो टू कलर का मिक्स, अगर और कलर ऐड करना है तो यहाँ क्लिक कर दिया मैंने और मैं और भी कलर मिक्स कर सकता हूँ उसके। जैसे मैंने ग्रीन ले लिया, ठीक है, देख सकते हो आप यहाँ पे ना कलर का मिक्सर आ गया ऐसे, ठीक है। ये कहाँ गया था मैं, मोर ग्रेडियंट में जाके गया था। उसके बाद क्या होता है, मैंने सिलेक्ट किया इसको और यहाँ से मैं जो फ़ॉन्ट लेना मैं वहाँ से फ़ॉन्ट भी ले सकता हूँ। मैंने फ़ॉन्ट अलग अलग फ़ॉन्ट है, जो मेरे को फ़ॉन्ट अच्छा लगता है मैं वहाँ से फ़ॉन्ट ले सकता हूँ, मैं फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकता हूँ। उसके बाद होता है, एक होता है हाईलाइटर और एक होता है थीम। देखो अब थीम क्या होता है, पहले बात इसमें हमारे इस ऑप्शन में थीम आएगा। देखो ये हो गया मेरा हाईलाइटर। देखो मैं अपने, मैंने क्या किया, टेक्स्ट को सिलेक्ट किया और अपने टेक्स्ट को हाईलाइट कर दिया। जैसे मुझे हाईलाइट करना है वैसे अपने टेक्स्ट को मैं हाईलाइट करता हूँ, नहीं चाहिए तो नो कलर कर दूंगा, ठीक है। अब जैसे मुझे यहाँ से सारा फ़ॉन्ट वगैरह जो भी मैंने इस पर फ़ॉन्ट कलर या जो भी मेरे ग्रेडियंट कलर लगाया था मुझे रिमूव करना है, तो मैंने इसको सिलेक्ट किया और यहाँ से इसको क्या कर दिया, क्लियर कर दी ऑल फॉर्मेटिंग। तो मेरी क्लियर फॉर्मेटिंग थी सब सारी वो हट गई है। अब मुझे इसी लेटर को स्मॉल लेटर में लिखना है, मतलब लोअर केस में लिखना है, तो मैंने यहाँ से इसको लोअर केस कर, देखो लोअर केस हो गया, तो मेरे ये टेक्स्ट जो भी मैंने सेलेक्ट किया था वो लोअर केस में हो गया। अगर मैं इसको यहाँ से अपर केस करता हूँ, मेरा टेक्स्ट क्या होता है, अपर केस में होता है। अपर से मेरा सारे टेक्स्ट बड़े होते हैं, जितना एरिया सेलेक्ट करूँगा वो तो नहीं होगा। अपर केस से क्या होता है, मेरे लेटर बड़े हो जाएंगे, और लोअर केस से क्या होता है, मेरे सेंटेंस छोटे हो जाएंगे। सेंटेंस केस से क्या होता है, लो अपर से बड़े, लोअर से सारे करेक्टर मेरे छोटे हो जाएंगे। और सेंटेंस केस में क्या होता है, हर लेटर मतलब पूरे पैराग्राफ में सिर्फ फर्स्ट लेटर बड़ा होगा, मतलब जो भी सिलेक्ट करूंगा उसका फर्स्ट लेटर बड़ा होगा, बाकी सारे छोटे होंगे। और capitalize for each word, capital capitalize sorry capitalize for each word में क्या होता है, हर लेटर का फर्स्ट लेटर बड़ा हो जाएगा। और टॉगल केस में क्या होता है, पहला लेटर छोटा, बाकी सारे बड़े हो जाएंगे, ठीक है। आई आपको इसमें सारे ऑप्शन समझ में आए होंगे। मैंने आपको ये भी बता दिया। हाँ ये रह गया ऑप्शन, इसका साइज थोड़ा बड़ा कर देते हैं हम। अब ये क्या होता है, ये हमारे अलग अलग क्या है स्टाइल्स हैं। देखो जो मेरे को स्टाइल चाहिए, मेरे को जैसे ये वाला स्टाइल चाहिए, देखो ये स्टाइल, मुझे इसकी शेडो भी चाहिए तो मैं इसकी यहाँ से शेडो भी ले सकता हूँ। देखो मैंने जैसे शेडो, देखो शेडो आ गई। मुझे इसकी शेडो के बाद रिफ्लेक्शन भी चाहिए, मैंने इसको रिफ्लेक्ट कर दिया। देखो ऐसे यहाँ से आप इसके थे मैंने आप ये इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल टी, कंट्रोल डी से भी आप ला सकते हो, नहीं तो यहाँ से क्लिपबोर्ड भी ऑन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से भी करता हूँ मैं, जैसे आप देखो यहाँ पे मैंने आपको स्ट्रिक थ्रू बता दिया था, डबल स्ट्रिक थ्रू बता दिया था, अब आपको बताता हूँ सुपर स्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट भी रह गया हमारा। अब ये कैसे करता है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ लिखा, इसको मैंने डिलीट किया, यहाँ लिखा मैंने एंटर मार के एच टू एस ओ ठीक है? अब मैंने क्या किया, सिर्फ़ टू को सिलेक्ट किया। अगर मैं यहाँ से सुपर स्क्रिप्ट कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट प्लस। अगर मैं यहाँ क्लिक करता हूँ ये मेरा ऊपर आ जाएगा। इसको बड़ा करके दिखाता हूँ आपको, एक सेकेंड। ये मैंने बड़ा कर दिया। मैंने क्या किया, इस टू को सिलेक्ट किया, पहले इसको नॉर्मल कर देता हूँ। देखो इसको मैंने किया कि इस टू को ऊपर लेके आना है, एस टू करना है, तो मैंने इसको कर दिया सुपर स्क्रिप्ट। इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट प्लस। देखो, और मैं यहाँ से भी करता हूँ, मैं अगर इस पर क्लिक कर दूँ या कंट्रोल डी कर दूँ तो मैं यहाँ से भी करता हूँ। सुपर स्क्रिप्ट का ऑप्शन आ रहा है, मैंने यहाँ क्लिक कर दिया और टू मेरा ऊपर लिख के आ गया। अब ऐसे तो सबस्क्रिप्ट होता है, मैंने क्या किया, टू को सिलेक्ट कर दिया, या यहाँ से मैं सबस्क्रिप्ट कर दूँ, नहीं तो मैं कंट्रोल डी करके यहाँ से भी सबस्क्रिप्ट का ऑप्शन कर सकता हूँ। तो देखो मेरा ऐसा लिख के आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ, आपको दिखने में दिक्कत ना हो, और यहाँ से मैंने कलर भी चेंज कर दिया। तो मैं सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट भी करता हूँ। ऑफ करना है तो मैंने इसको क्या किया, हटाना है तो अगेन मैंने सिलेक्ट किया और मैंने इसको ऑफ कर दिया। सेम इसको भी ऐसे करना है, सिलेक्ट किया और मैंने इसको सुपरस्क्रिप्ट पे हटा दिया। तो इसमें से आपको सारे ऑप्शन समझ में आए होंगे। मैंने सारे ऑप्शन बता दिए आपको। फॉन्ट हो गया, अपर केस लोअर केस हो गया, साइज़ बड़ा हो गया, क्लियर फॉर्मेटिंग हो गई, बोल्ड इटैलिक वगैरह सब बता दी मैंने इसको। अब मेरे कुछ ऑप्शन ये रह गए थे। कट क्या होता है, जैसे आ, मैंने यहाँ लिखा था, वही लिखा था स्टोरी, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ वापस आ जाएगा। जैसे मुझे मैंने लिखा यहाँ पे स्टोरी, एंटर मारा और मैंने लिखा यहाँ पे स्टोरी ऑफ माय लाइफ, मैंने ये लिखा, मैंने इसको सिलेक्ट किया। अगर मैं इसको कट कर देता हूँ, शॉर्टकट से भी करता हूँ और मैं यहाँ से भी करता हूँ। मैंने कर दिया कंट्रोल एक्स, तो मैंने इसको क्या कर दिया, कट कर दिया। अब मुझे जहाँ पेस्ट करना है मैंने कर्सर लेके आया और कंट्रोल we मार के मैंने इसको वहाँ से इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। अगेन कंट्रोल जेड किया तो मेरा कंट्रोल जेड से अंडू होता है। अब इसको मैं कर रहा हूँ कॉपी, मैं कॉपी करा मैंने इसको और मैंने इसको कट से क्या होता है, वहाँ से कट करके आप कहीं भी इसको पेस्ट कर सकते हो। अब मैंने क्या किया, इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी किया और कंट्रोल we से इसको मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया। अब देखो मैंने इसको अगेन सेलेक्ट किया। अब मैं क्या करता हूँ, इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ। मैंने कलर कर दिया, थोड़ा सा साइज़ मैंने इसका बढ़ा दिया। मैंने क्या किया, कंट्रोल सी से यहाँ से कॉपी कर दिया, नहीं तो आप कॉपी यहाँ से भी कर सकते हो। उसके बाद जहाँ भी आपको पेस्ट करना है वहाँ गए, यहाँ से कंट्रोल we कर दो, नहीं तो आप वहाँ पे भी क्लिक करके पेस्ट कर सकते हो। मेरा पेस्ट हो गया। I hope ये सारे ऑप्शन आपको समझ में आए होंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है मेरे पास, अब मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, इस एरिया को सिलेक्ट किया, अगर मैं कंट्रोल are कर देता हूँ, नहीं तो मैं राइट, देखो यहाँ से भी राइट करता हूँ, मैं राइट करता हूँ, मेरा टेक्स्ट राइट में हो गया। अगर मैं लेफ्ट में करना चाहता हूँ तो कंट्रोल एल शॉर्टकट की होती है, मैंने कंट्रोल एल कर दी जिससे मेरा लेफ्ट हो गया। उसके बाद होती है मेरी कंट्रोल ई, कंट्रोल ई से मेरा क्या होता है, सेंटर में होता है, ठीक है। कंट्रोल एल से लेफ्ट, कंट्रोल are से राइट और कंट्रोल ई से मेरा सेंटर हो गया, ठीक है।
अब मैंने क्या किया, मैंने इस पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट किया कंट्रोल ए से, और मैंने यहाँ से इसको क्या कर दिया, जस्टिफाई। देख रहे हो आप सारे टेक्स्ट मेरे बराबर हो के आ गए। देखो कंट्रोल जेड करूँ, देखो कैसे मेरे पीछे टेढ़े टेढ़े से थे, कंट्रोल जे कर दिया तो यहाँ कॉर्नर से मेरे सारे एक लेटर फॉर्मेट में, जैसे लेटर फॉर्मेट बना होता है वैसे आते हैं, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल जे। देखो पूरा मेरा जस्टिफाई होके आ गया। उसके बाद क्या होता है, यहाँ से भी क्लिपबोर्ड से भी आप ऑन कर सकते हो, यहाँ से भी अलाइनमेंट सारा ऑप्शन आ जाता है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक किया, अगर मुझे देखो दो लाइन के बीच में स्पेस लेके आना, जैसे बाय डिफॉल्ट जो मेरा डला होता है 1.15 लिखा होता है, आप उससे ज़्यादा भी उसका साइज़ बढ़ा सकते हो देखो, और उसको कम भी कर सकते हो, ठीक है। लाइन स्पेसिंग ऑप्शन में भी जाके आप अलाइनमेंट कर सकते हो, यहाँ से जस्टिफाई करना है या लेफ्ट अलाइनमेंट कितना देना है आपको, बिफोर अलाइनमेंट अलाइनमेंट कितना देना है, आप यहाँ से भी आप सेट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद होता है इंडेंट, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल एम। एक होता है इंक्रीज इंडेंट, एक होता है डिक्रीज। देखो इंक्रीज की होती है कंट्रोल एम होती है, देखो यहाँ से इंक्रीज इंडेंट हो रहा है, ठीक है, ये आपका इंक्रीज हो रहा है। डिक्रीज करनी है तो कंट्रोल शिफ्ट एम होती है इसकी शॉर्टकट की। देखो इंडेंट क्या हो रहा है मेरा, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, इसी को मैंने बुलेट एंड नंबरिंग देनी है, तो मैंने क्या किया, इसको बुलेट एंड नंबर अप्लाई कर दी। देखो मेरी अप्लाई हो रही है, ये मेरी बुलेट्स अप्लाई हो रही है। और भी इसमें न्यू डिफाइन कर दूंगा न्यू बुलेट्स पे, तो मेरे पे और भी बुलेट्स हैं। अगर मैं सिंबल पे जाऊंगा, मैं यहाँ जो भी सिंबल लेना चाहता हूँ, जैसे मैं ये हार्ट वाला लेना चाहता हूँ, मैंने ओके किया तो और ओके कर दिया, तो देखो मेरा यहाँ वो मेरा सिंबल यहाँ ऐड हो गया और मैं हार्ट वाला ले सकता हूँ, हार्ट वाला मेरा सिंबल आ गया। यहाँ मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। कैसे किया था, डिफाइन न्यू बुलेट्स में गया था और मैंने सिंबल लेके उसके अंदर ऐड कर लिया था। जैसे मैं अब सपोज करूँ, मैं अब लेता हूँ ये वाली लेता हूँ, तो मैंने ओके कर दिया, ये मेरा सिंबल उसके अंदर ऐड हो गया, ठीक है, हार्ट वाला ऐड हो गया, ओके कर दिया, देखो मेरा पान वाला सिंबल आ गया, ठीक है। उसके बाद अगर मुझे नंबरिंग भी लेनी है तो आप नंबरिंग में भी ले सकते हो, ए बी सी डी में या रोमन नंबर में, आप जैसे मर्जी आप अपनी बुलेट नंबरिंग ले सकते हो। और यहाँ पे आप पिक्चर्स भी ले सकते हो, अगर आपके कोई पिक्चर है, डिफाइन न्यू बुलेट्स पे गया, अब यहाँ पे पिक्चर भी ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद होती है मेरी मल्टी मल्टी लेवल लिस्ट। वो कैसे काम करती है वो मैं आपको नीचे करके दिखाता हूँ। जैसे सपोज करो मैंने यहाँ लिखा, कुछ नाम लिखे, यहाँ लिखा प्रिया, अनिल, सुनील, मुकेश, अलका, नैन्सी, नैन्सी और मैं लिखा अंजलि। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इनको मैं टैब प्रेस करके आगे थोड़ा शिफ्ट करता हूँ, हेडिंग बनाता हूँ, मतलब ये प्रिया के अंदर ये सब डाल दिया और सुनील के अंदर मैंने ये डाल दिया और मैंने इसको ये इसके अंदर हेडिंग बना दी और ये मैंने इसके अंदर हेडिंग डाल दी, टैब से कर रहा हूँ। अब मैंने क्या किया, इनको सिलेक्ट किया और मैं कहाँ गया, मल्टी लेवल लिस्ट में गया और यहाँ से मैंने जो भी ले लूँगा, देखो ये देखो सब हेडिंग, फिर सब हेडिंग, ऐसे हेडिंग्स बन के मल्टी लेवल लिस्ट बन के आ गई। आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा।
उसके बाद होता है मेरा बॉर्डर। अब बॉर्डर क्या होता है, मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने इस पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, इसी पैरा नीचे करके दिखाता हूँ आपको। मैंने क्या किया, इस पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट किया और मैं गया बॉर्डर पे। अब अगर मैं बॉटम में कर दूंगा तो बॉटम में बॉर्डर लग के आ जाएगा। थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, देखो लेफ्ट में कर दूंगा तो लेफ्ट में टॉप, देखो लेफ्ट में कर दूंगा तो लेफ्ट में बॉर्डर आ जाएगा, टॉप में कर दूंगा तो टॉप में आ जाएगा, राइट में कर दूंगा तो राइट में बॉर्डर आ जाएगा। अगर मैं ऑल बॉर्डर कर देता हूँ हर जगह बॉर्डर लग के आ जाएगा। नो बॉर्डर करूंगा तो बॉर्डर हट जाएगा। अपने हिसाब से आप आउटसाइडर बॉर्डर, आप जैसे इनसाइड बॉर्डर, जैसे मर्जी आप बॉर्डर लगा सकते हो, ठीक है। अब मैं गया बॉर्डर एंड शेडिंग में गया। देखो मैं पहले क्या करता हूँ, इसको थोड़ा ऊपर करता हूँ, कंट्रोल से ऑल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं जाता हूँ बॉर्डर एंड शेडिंग में, मैं गया बॉर्डर एंड शेडिंग में गया। अब यहाँ मेरे तीन ऑप्शन आते हैं, बॉर्डर, पेज बॉर्डर और शेडिंग, ठीक है। अब मैं के बॉर्डर में गया, मुझे कौन सा बॉर्डर चाहिए। अभी फिलहाल देखो मेरा कोई बॉर्डर नहीं लगा, मेरे बॉक्स वाला बॉर्डर चाहिए तो बॉक्स वाला बॉर्डर ले सकता हूँ, शेडो वाला चाहिए तो शेडो वाला। आपको जो ऐसा थ्री डी फिर जाना है तो थ्री डी बॉर्डर ले सकते हो। स्टाइल कौन सा लेना है, मुझे जो स्टाइल लेना है, मैंने ये कहाँ अप्लाई होगा, जो मैंने पैराग्राफ पीछे सिलेक्ट किया, जितना एरिया सेलेक्ट करूँगा उसी पे अप्लाई होगा। जैसे मैंने ये बॉर्डर का स्टाइल ले लिया, यहाँ मैं कोई कलर ले लेता हूँ, मैंने ग्रीन कलर लिया और बॉर्डर की विड्थ ले ली मैंने और ओके कर दिया। जो एरिया सेलेक्ट किया था मैंने उसी सिर्फ बॉर्डर अप्लाई हुआ, देख सकते हो उस एरिया पे मेरा बॉर्डर अप्लाई हुआ है। कंट्रोल जेड कर दिया। उसके बाद होता है मेरा क्लिक किया, बॉर्डर एंड शेडिंग पे गया। अब मैं कुछ नहीं सिलेक्ट कर रहा, मैं करूँ पेज बॉर्डर। ये क्या था, जितना एरिया सिलेक्ट करूँगा उसी पे बॉर्डर लगेगा। अब पेज बॉर्डर में क्या होता है, मैंने पेज बॉर्डर पे गया, मैंने यहाँ से कोई बॉर्डर ले लिया, जैसे मैं थ्री बॉर्डर पे गया और मैंने ये वाला बॉर्डर ले लिया, यहाँ से मैं ब्लैक कलर ले लेता हूँ और बॉर्डर की विड्थ ले लेता हूँ, तो मैंने ओके कर दिया। ये पूरे पेज पे बॉर्डर लग के आ गया। आप देख सकते हो पूरे पेज पे मेरा बॉर्डर लग के आ गया। और भी बॉर्डर होते हैं मेरे पे, क्लिक किया, बॉर्डर एंड शेडिंग में गए, उसके बाद मैं गया पेज बॉर्डर पे और यहाँ आ गया आर्ट पे। आर्ट पे मेरे बहुत सारे बॉर्डर्स हैं, जैसे मैं बहुत सारे बॉर्डर के स्टाइल हैं। जैसे मैं नीचे गया, मैंने जो बॉर्डर, जैसे मैंने ये वाला बॉर्डर ले लिया और ओके कर दिया, तो देखो मेरा ये बॉर्डर लग के आ गया। अब मैं क्या करूँ, इस एरिया को मैंने सिलेक्ट किया, अब मैं इस पर लगा रहा हूँ, इस पर गया, बॉर्डर एंड शेडिंग पे गया और मैं बॉर्डर पे गया, थ्री डी बॉर्डर पे गया, यहाँ से मैंने कोई सिंपल सा बॉर्डर यहाँ ले लिया और ओके कर दिया। तो देखो इस एरिया में मेरा बॉर्डर लगा आ गया। अब शेडिंग का ऑप्शन भी यहीं से आता है। फिर आगे मैं बॉर्डर शेडिंग पे गया, शेडिंग पे गया और मैंने यहाँ से जो भी कलर लेना है मैंने वो कलर ले लिया। जैसे मैंने ये कलर ले लिया, जो भी आपको अच्छा लगता है ये कलर लिया और ओके कर दिया। देखो उसके अंदर मेरी शेडिंग बन के आ गई, ठीक है। कंट्रोल जेड कर देते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, अब मैंने जैसे ये एरिया सेलेक्ट किया, ये मैंने आपको बताया था यहाँ पे मेरे क्या होता है हाईलाइटर। अब मैं थीम बता रहा हूँ। अब देखो थीम क्या होती है, देखो ये मेरा पूरा पैराग्राफ एक थीम के रूप में कलर, जो भी थीम कलर लिया वो कलर में आ गया मेरा। नो कर दूंगा तो नहीं आएगा, अगर आपको और कलर चाहिए तो मोर कलर पे भी आप जा सकते हो, ठीक है। अब ये भी अलाइनमेंट बता दिया मैंने आपको। अब जैसे मैं ये शॉर्टिंग का क्या जो होता है, ये टेबल में बेसिकली टेबल में मैं आपको शॉर्टिंग बताऊंगा। ये क्या करता है, आपको असेंडिंग या डिसेंडिंग में कर देगा। जैसे मैंने सपोज करो मैंने यहाँ नाम लिखा प्रिया, राज, अंजलि, मुकेश, मैंने कुछ नाम लिखे। टेबल में भी हमारे पे ऑप्शन आएगा। मैंने क्या किया, इनको सिलेक्ट किया और यहाँ शॉर्ट पे क्लिक कर दिया। अब आप असेंडिंग करना चाहते हो डिसेंडिंग करना चाहते हो, उस पर ओके कर दिया। अब देखो ये असेंडिंग में है, मैं असेंडिंग में कर रहा हूँ तो पहले ए वाला आ जाएगा, फिर उसके हिसाब से अपने बी के वाले, फिर सी वाले, जैसे भी नाम जो डेटा डाला होगा उस हिसाब से। अब देखो पहले ए वाला आ गया, फिर एम वाला आ गया, फिर पी वाला आ गया, फिर आर वाला हो गया। इसको हम टेबल में भी हमारे पे ऑप्शन आएगा। इसमें एक ऑप्शन और था मेरे पे हाइड एंड अनहाइड, हाइड और अनहाइड का ऑप्शन। देखो ये रहा, ये देखो, ये मेरे को बेसिकली क्या शो करता है, ये शो करता है मेरे एंटर्स को, स्पेस को, जितने देखो। अब देखो मैंने यहाँ एंटर मारा तो यहाँ पे भी आ गया, यहाँ एंटर मारा यहाँ भी आ गया, और स्पेसिंग को शो करता है। अच्छा इसमें एक ऑप्शन, ये एक ऑप्शन एक जगह और काम आता है। सपोज करो मैंने क्या किया, इसको सिलेक्ट कर दिया, ठीक है। इसको सिलेक्ट करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे इस पैराग्राफ को हाइड करना है। मैंने इसको सिलेक्ट किया और मैंने कंट्रोल डी कर दिया। कंट्रोल डी करने के बाद मैंने आपको ये ऑप्शन बता दिया, हाइड का ऑप्शन मेरा रह गया था। अब देखो ये वाले सारे ऑप्शन में आपको कलर बताई थी, फॉन्ट भी बता दिया, स्टाइल भी बता दिया, साइज भी बता दिया, फॉन्ट कलर बता दिया, अंडरलाइन बता दिया, अंडरलाइन कलर भी बता दिया। एक मेरा ये मैंने कैपिटल स्मॉल लेटर भी बता दिया आपको कैप्स में करने के लिए। अब मैं करूँ हिडन, मैंने क्लिक किया, मतलब मैंने क्या किया, इस पैराग्राफ को सिलेक्ट किया और मैं इसको यहाँ से हिडन कर रहा हूँ, मतलब ये पैराग्राफ मेरा हाइड हो जाएगा। हाँ हाइड हो गया। अगर मैं इसको अनहाइड करूँगा तो मैं फिर कंट्रोल डी करूँगा, फॉन्ट का ऑप्शन करूँगा, यहाँ देखो अनहाइड का ऑप्शन मेरे पास नहीं है। तो मेरे को अनहाइड कैसे करना पड़ेगा उस पैराग्राफ को, मैं पूरे पैराग्राफ को कंट्रोल से सिलेक्ट करूँगा, फिर मैं करूँगा कंट्रोल डी। अब देखो ये हाइड का ऑप्शन है, इस पर दो बार प्रेस करूँगा और ओके करूँगा तो मेरा वो पैराग्राफ अनहाइड हो जाएगा। ये मेरा ऑप्शन रह गया था, मैं बताना आपको भूल गया था। और ये मेरे शो क्या करेगा, लाइंस को, एंटर्स को और स्पेस को, ये मेरा शो करेगा, ठीक है। नेक्स्ट मेरा ऑप्शन है ये फॉन्ट। अब जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया, मुझे यहाँ बने बनाए, इसमें क्या होता है, बने बनाए स्टाइल, बने ये स्टाइल में क्या होता है, बने बनाए फॉन्ट्स, कलर, साइज, इनका मिक्स कर दूं तो मेरा एक स्टाइल बन जाता है। मैं अपना खुद का भी स्टाइल बना सकता हूँ। देखो कैसे बनाऊंगा अपना खुद का स्टाइल। मैंने कहा गया, यहाँ पे गया और मैं गया क्रिएट अ स्टाइल, मैं अपना स्टाइल बनाना चाहता हूँ, मैं स्टाइल पे गया, जो मैं बार बार स्टाइल को जो यूज़ करता हूँ, मैंने स्टाइल का नाम दे दिया एम जे नाम दे दिया और मैं कहाँ गया, मॉडिफाई पे गया। अब उस स्टाइल में मैं क्या क्या देना चाहता हूँ, मैं कोई भी फॉन्ट का कलर देना चाहता हूँ, मैंने दे दिया, सपोज करो मैंने ये वाला फॉन्ट कलर दे दिया या मैंने ये दे दिया, मैंने उसका साइज़ दे दिया, उसको इटैलिक कर दिया और उसका मैंने कोई भी कलर दे दिया और मैंने क्या कर दिया, ओके कर दिया। अब मेरा क्या हुआ, देखो यहाँ पे मेरा एम जे नाम का एक स्टाइल बन के आ गया। अब मुझे बार बार वो कलर वगैरह लेने की दिक्कत नहीं होगी, सिर्फ मैं क्या कहूँ, जहाँ मुझे अप्लाई करना है उस पैराग्राफ को सिलेक्ट कर दिया और मैं अपने स्टाइल में गया और मैंने इसको कलर कर दिया तो मेरा वो आ जाएगा। जैसे मुझे यहाँ लगाना है इस पैराग्राफ में, मैंने ओनली सिलेक्ट किया और अपने स्टाइल को चूज़ कर लिया। तो आप अपने स्टाइल भी खुद का भी बना सकते हो।
उसके बाद होता है फाइंड करना, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल एफ। देखो ये रहा कंट्रोल एफ, कंट्रोल एफ से क्या होगा, मेरा डेटा फाइंड हो जाएगा। अब जैसे लिखना चाहता हूँ मैं यहाँ वीडियो कहाँ कहाँ पे है, तो उसने क्या फाइंड कर दिया, वीडियो। देखो जहाँ जहाँ वीडियो है उसने मुझे बता दिया कहाँ कहाँ वीडियो, इसको नेविगेशन भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद होती है रिप्लेस, कंट्रोल एच किया, देखो यहाँ से भी फाइंड का ऑप्शन आता है और वहाँ से भी, यहाँ से भी कंट्रोल एच से भी आता है। देखो फाइंड, अब रिप्लेस करो, जहाँ वीडियो लिखा था ना वहाँ मुझे क्या चाहिए, ऑडियो का ऑप्शन चाहिए। मतलब जहाँ मेरा वीडियो लिखा है मुझे वहाँ क्या चाहिए, ऑडियो चाहिए। और मैं रिप्लेस करूँगा तो एक एक जगह होगा, मैं रिप्लेस ऑल कर रहा हूँ। तो जहाँ मेरा वीडियो था चार जगह रिप्लेसमेंट हुई, जहाँ मेरा वीडियो था वहाँ मेरा ऑडियो हो गया, ठीक है। अब सिलेक्ट क्या होता है, कंट्रोल से हम ऑल सेलेक्ट करते हैं, वो मैंने आपको बताई था। अब देखो जैसे मैं क्या करता हूँ, मैंने ये स्टाइल दे दिया, ठीक है, और ये स्टाइल दे के मैंने, अब देखो एक ऑप्शन में आपको इस होम में एक चीज़ और भूल गया, फॉर्मेट पेंटर भी भूल गया। अब मैं क्या करता हूँ, ये भी मैं आपको सिलेक्ट में बताता हूँ। पहले मैं फॉर्मेट पेंटर बताता हूँ वो क्या काम करता है। जैसे मैंने क्या किया, इसको सिलेक्ट कर दिया और मैंने फॉर्मेट पेंटर, पेंटर पे क्लिक कर दिया, क्लिक कर दिया। अब देखो अब ये मेरा जो फॉर्मेट है ये इसने फॉर्मेट कॉपी कर लिया। अब मैं जहाँ जहाँ क्लिक करूँगा तो ये भी ऐसे फॉर्मेट हो जाएगा, ठीक है। अब मुझे सपोज करो एक जगह और यहाँ इस पैराग्राफ में भी अप्लाई करना है फॉर्मेट पेंटर, तो मुझे अगेन दोबारा क्लिक करके उस एरिया को सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो वो भी तब अप्लाई होगा, ठीक है। एक शॉर्टकट भी है, कंट्रोल जेड करता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इस, इसको सिलेक्ट करके फॉर्मेट पेंटर पर डबल क्लिक कर दूँ, सिंगल क्लिक करूँ तो हर बार मुझे बार बार क्लिक करना पड़ेगा। अगर मैं डबल क्लिक कर दूँ, जो मैंने ये दो बार क्लिक कर दिया, देखो फॉर्मेट पेंटर, अब मैं जितना भी एरिया सेलेक्ट करूँगा उस पर मेरा अब फॉर्मेट पेंटर अप्लाई हो जाएगा। जैसे इस पर भी अप्लाई कर दिया मैंने, इस पर भी अप्लाई कर दिया और मैंने इस पर भी अप्लाई, मैंने डबल क्लिक करके बार बार कहीं पे भी अप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद मेरे पे यहाँ क्लिक कर दिया तो मेरा फॉर्मेट पेंटर हट गया। अब मेरे पे था सिलेक्ट, ये मैं ऑप्शन भूल गया था, मैंने अभी आपको बताया। उसके बाद क्या हो गया, मेरे पे सिलेक्ट का ऑप्शन आ गया। अब एक होता है select all text with the similar formatting. ये कैसे काम करता है, जैसे मैंने सपोज करो ये सिलेक्ट कर दिया ये एरिया, ठीक है। अब मैं जैसे सिलेक्ट पर जाके select text, text with similar formatting पे क्लिक करता हूँ तो ये सिमिलर टेक्स्ट वाला फॉर्मेटिंग, देखो जो ये भी सिमिलर है वो भी सिमिलर है, तो मेरा वो क्या होगा, वो एरिया सारा सिलेक्ट होगा। ये कहाँ काम आता है, जैसे एक बुक है, बुक के अंदर जो भी मेरा कलर था, मेरा स्टाइल था, सेम था, सबको क्या करेगा, सिलेक्ट करेगा। जैसे मैं और भी लेता हूँ, जैसे मैंने इसको अगेन मैंने एक बार कॉपी कर लिया कंट्रोल सी से, अब मैं इसको यहाँ भी पेस्ट कर देता हूँ, मैंने यहाँ भी पेस्ट कर दिया। अब मैं किसी भी एरिया को सिलेक्ट करता हूँ, मैंने इसको सिलेक्ट कर दिया, इस सेम फॉर्मेटिंग को हर जगह वो सिलेक्ट कर देगा। देखो मैंने क्या किया, क्लिक कर दिया, तो जो भी जहाँ जहाँ फॉर्मेटिंग थी, जहाँ कलर था, स्टाइल था, उसने साइज था, उसने इसको क्या कर दिया, सिमिलर सेलेक्ट कर दिया। अब मैं इसका यहाँ से साइज बढ़ा सकता हूँ, कलर चेंज कर सकता हूँ, जो मर्जी आप काम कर सकते हो, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। मैंने यहाँ आपको होम के ऑप्शन बताए हैं, ठीक है। अगर कोई एक आधा ऑप्शन रह गया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, मुझे बताना कौन सा ऑप्शन रह गया, मैं आपको वो दोबारा बता दूंगा। मैंने कोशिश की है सारे ऑप्शन आपको आ, बता दूं। अब नेक्स्ट ऑप्शन है मेरा इंसर्ट ऑप्शन, जिसमें इंसर्ट पे हम काम करेंगे।